Hello and welcome to Tiwari Academy. I am Rahul और आज के इस चैप्टर में हम लोग डिस्कस करेंगे कंप्लीटली एक्सरसाइज 3.4 के बारे में। तो एक्चुअल में 3.4 के अंदर है क्या, इसके अंदर कुछ स्टेटमेंट दिए हुए हैं और उन स्टेटमेंट के बेस पे हमें बताना है कि कौन सा पॉसिबल है, कौन सा इम्पॉसिबल है, कौन सा हो सकता है और कौन सा आ, कुछ हो सकता है और नहीं भी हो सकता है। ये चीज़ें हमें बतानी है। तो सबसे पहले अगर मैं फर्स्ट स्टेटमेंट की बात करूं तो यहाँ पे दिया गया है you are older today than yesterday. क्या आप कल से बड़े हैं? बिल्कुल आप बड़े होते हैं कल से। तो ये ये सर्टन it's ये कम ये कंफर्म है, ये चीज़ें की ये होती हैं। सेकेंड क्वेश्चन में दिया गया a toss coin will land head up. एक टॉस को जैसे ही हम लोग उछालते हैं सिक्के को तो हमेशा हेड आता है क्या? ये पॉसिबल ये ये हो सकता है लेकिन निश्चित नहीं है कि यही चीज़ें होंगी। तो it can happen but not certain. और थर्ड वाला दिया गया कि a die when tossed, a dice when tossed shall land up with eight on top. एक डाइस के ऊपर हमेशा एट आता है क्या? बिल्कुल ये हो ही नहीं सकता, इम्पॉसिबल है, क्योंकि डाइस के अंदर केवल छः तक के ही नंबर होते हैं, one two three four five and six, केवल छः तक के ही नंबर होते हैं एक डाइस के अंदर, तो ये इम्पॉसिबल है। तो थर्ड वाला जो हमारा स्टेटमेंट है वो इम्पॉसिबल है। अगर मैं बात करूँ फोर्थ वाले की तो दिया गया है a next traffic light light seen will be green. हमारा जो नेक्स्ट ट्रैफिक लाइट है वो ग्रीन ग्रीन होगी। ये हो सकता है लेकिन बट not certain, ये निश्चित नहीं है कि ग्रीन ही होगी, रेड भी हो सकती है, येलो भी हो सकती है। इसके अलावा बात करूं अगर फिफ्थ स्टेटमेंट की तो फिफ्थ स्टेटमेंट में बोला ये जा रहा है कि tomorrow will be cloudy day, जो कल का दिन है वो क्लाउडी हो सकता है। ये हो सकता है बट not not certain, ये निश्चित नहीं है कि ये होगा। अब मैं बात करता हूँ क्वेश्चन नंबर सेकंड की कि क्वेश्चन नंबर सेकंड के अंदर क्या दिया गया। अगर मैं बात करूँ क्वेश्चन नंबर सेकंड की तो क्वेश्चन सेकंड के अंदर दिया गया there there are six marble in box, एक बॉक्स के अंदर छह मार्बल रखे हुए हैं और with the number of one to six marble of each of them, सब पे मार्किंग करी गई। तो हमें बताना है probability, what is the probability drawing marble with the number two. Number two की प्रोबेबिलिटी क्या है? देखिए जिस पे नंबर टू लिखा गया वो मार्कर तो एक ही है और टोटल मार्कर जितने होते हैं तो वो हमारी प्रोबेबिलिटी निकल के आती थी, आ जाएगा वन अपॉन सिक्स ड्रॉइंग जिस पे किया हुआ। अगर मैं बात करूं सेकेंड वाले क्वेश्चन की, what is the probability of drawing marble with number five, number five के साथ क्या है, तो ये भी वन अपॉन सिक्स ही होगा। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड की कि क्वेश्चन नंबर थर्ड के अंदर क्या है। अगर मैं बात करूं क्वेश्चन नंबर थर्ड की तो दिया गया है कॉइन को फ्लिप किया जाता है और decide team start the game, what is the probability that your team will start. देखिए एक कॉइन के अंदर दो चीजें होती हैं, एक तो होता है हेड और दूसरा होता है हमारा टेल। तो ये दोनों चीजें में से कोई भी चीजें आ सकती हैं, तो या तो हेड आएगा एक बार में या तो टेल आएगा। तो एक बार अगर टॉस को उछालेंगे तो हमारे पास दो दो टू में से वन ही प्रोबेबिलिटी बनेगी, या तो या तो हेड हो सकता है या तो टेल हो सकता है। तो जो स्टार्टिंग गेम होगा क्या होगा, वन अपॉइंट टू, यानी फिफ्टी फिफ्टी के चांसेस होंगे।
तो ये कंप्लीट एक्सरसाइज थी माय डियर फ्रेंड्स 3.4 के बारे में, और उम्मीद है माय डियर फ्रेंड्स कि ये लेक्चर आप सभी लोगों को पसंद आया होगा। अगर आपको लेक्चर पसंद आता है तो आप भी अपने दोस्तों के बीच इस लेक्चर को शेयर कर सकते हैं, ताकि वो भी घर बैठे फ्री ऑफ कॉस्ट NCERT के सॉल्यूशंस को देख सकें और समझ सकें। अगर आपको फिर भी कोई डाउट आता है तो आप हमसे कमेंट बॉक्स में क्वेश्चंस पूछ सकते हैं। Thank you so much, thanks for watching my video.